Lucknow में teele wali masjid के नाम से मशहूर साढ़े तीन सौ साल पुरानी मस्जिद भी सवालों के घेरे में है। हिंदूवादी संगठनों ने इस पर भी अपनी नज़र गड़ा कर रखी हुई है। आसमान छूती इस कदीम मस्जिद की इमारत को Hindu Mahasabha लक्ष्मण का टीला बताता है। इसको लेकर बीते कई सालों से मामला कोर्ट में था। इसी कड़ी में बीते दो मार्च को होने वाली सुनवाई सिविल जज जूनियर डिवीजन लखनऊ साउथ की बेंच में हुई। सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड की तरफ से पेश होने वाले वकील ने कोर्ट को बताया कि teele wali masjid वक्फ बोर्ड में दर्ज है और उसका इंदराज नंबर दो सौ बारह है, इसलिए ये मुकदमा वक्फ ट्रिब्यूनल में चलना चाहिए। वहीं हिंदू पक्ष की तरफ से पेश होने वाले वकील नृपेंद्र पांडे ने इसकी मुखालिफत की। दोनों पक्षकारों की बातें सुनने के बाद जस्टिस अभिषेक गुप्ता ने मुस्लिम पक्षकार से कोर्ट में वक्फ से संबंधित दस्तावेजात पेश किए जाने का आदेश दिया है और अगली सुनवाई पंद्रह मार्च को होगी। वहीं इस मामले में मस्जिद के वकील एडवोकेट मुनव्वर सुल्तान और मस्जिद के मुतवल्ली मौलाना फजलुर रहमान ने हिंदू पक्षकार की तरफ से मीडिया में बयान दिए जाने की बातों पर तशवीश का इजहार किया और बताया ये गुमराह कुन बातें हैं जो मीडिया में फैलाई जा रही हैं। उन्होंने कहा कि हिंदू पक्षकार चाहता है कि इस पूरे मामले का एएसआई से सर्वे कराया जाए। मस्जिद के वकील एडवोकेट मुनव्वर सुल्तान ने अदालत की जानिब से एएसआई सहित अन्य पक्षकारों को नोटिस दिए जाने की खबरों का खंडन किया है। उन्होंने कहा कि मस्जिद का एएसआई से कोई संबंध नहीं है। एएसआई पहले ही जवाब दाखिल कर चुका है कि teele wali masjid का महकमा आसार कदीमा से कोई ताल्लुक़ नहीं है, इसलिए उसे पक्षकार न बनाया जाए। उन्होंने कहा कि दो मार्च को होने वाली सुनवाई ये एक रूटीन सुनवाई है। मामला निचली अदालत में पहले से चल रहा था, अब उसकी सुनवाई पंद्रह मार्च को होगी। उन्होंने बताया कि अभी तो सिर्फ इस बात की लड़ाई है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट नाइनटीन नाइन्टी वन के तहत ये मुकदमा चलने के लायक है या नहीं। दरअसल इस मामले में बीते दिनों निचली अदालत की तरफ से फैसला आया था कि हिंदू पक्षकारों की तरफ से जो भी पिटीशन फाइल किए गए हैं वो सुनने के लायक हैं। इसी को मुस्लिम पक्षकारों ने ज़िला जज की अदालत में चैलेंज किया था, जो बीते सत्ताईस फरवरी को खारिज हो गया था। मुस्लिम पक्षकारों का ये कहना है कि अब वो High Court में इसे चैलेंज करेंगे। वहीं मस्जिद के मुतवल्ली मौलाना फजल मन्नान रहमानी ने कहा कि मीडिया में तरह तरह की बेबुनियाद बातें की जा रही हैं जो सरासर गलत हैं। सरकार और प्रशासन को उस पर नज़र रखनी चाहिए ताकि लॉ एंड आर्डर का मसला ना पैदा होने पाए। आपको बता दें कि आज से लगभग ग्यारह साल पहले दो हज़ार तेरह में हिंदू पक्षकारों की तरफ से कोर्ट कमिश्नर नियुक्त करके teele wali masjid का सर्वे कराने की मांग की थी और इसको लेकर याचिका दायर की गई थी। हालांकि एएसआई इस सिलसिले में पहले ही जवाब दाखिल करके बता चुका है कि teele wali masjid का पुरातत्व विभाग से कोई संबंध नहीं है। उसके बावजूद मीडिया में हिंदू पक्षकारों की तरफ से बार बार सर्वे की बातें कही जाती हैं। दरअसल हिंदू पक्षकारों की ये स्ट्रेटजी है कि पहले मौखिक तौर पर बोलकर मीडिया में इसको मुद्दा बनाया जाए, उसके बाद पब्लिक सेंटिमेंट को देखते हुए कागजी रूप से इसमें कदम आगे बढ़ाया जाए। इसी रणनीति के तहत हिंदू पक्षकार एक के बाद एक अलग अलग विवाद को जन्म देने का प्रयास करते हैं। आखिरकार अब इस पूरे मामले को लेकर मुस्लिम पक्षकार High Court का रुख करने वाले हैं और वहां पर वो मजबूती के साथ अपनी दलीलें देंगे और उम्मीद करेंगे कि High Court से उन्हें इंसाफ मिलेगा। Bureau report, global boundary.